नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कुंभ राशि के सबसे बड़े दुश्मन तीन राशियाँ। और कौन है आपके मित्र राशि? अगर आपके वैवाहिक जीवन में कोई परेशानी है, शत्रु राशि से विवाह हो चुका है तो क्या करें? वीडियो के अंत तक बने रहें। ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कुंभ राशि वायु तत्व की राशि है और आपका मालिक स्वयं शनि है। शनि का आपके जीवन में रोल ज़्यादा होता है, क्योंकि कुंभ राशि वालों का जीवन शनि के ही ऊपर निर्भर करता है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं किस राशि वाले से धोखा मिलने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है कुंभ वालों को। कुंभ राशि वालों, मेष राशि, धनु राशि और मीन राशि से आपको सावधान रहना चाहिए, खासकर धन के मामले में, रुपये पैसे के मामले में, क्योंकि मेष, धनु और मीन राशि से आपको धन के मामले में धोखा मिलने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। आपको लगता है कि आपके जीवन में ये आ चुके हैं और धोखा भी दे रहे हैं, तब क्या करेंगे? धोखा से बचने के लिए पीपल के वृक्ष के नीचे शनिवार के दिन एक मुखी या चार मुखी दीपक सरसों तेल का जलाइए। कम से कम पाँच शनिवार जरूर कीजिए, आपको इससे फायदा होगा। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि वालों का विवाह कैसा होता है वैवाहिक जीवन, और अगर मित्र राशि से शादी हो तो कौन है मित्र राशियां, शत्रु राशियां कौन है जिनसे आपको बचकर रहना है। कुंभ राशि वालों, वैसे तो भाग्य से या सोच से विवाह तय होता है। विवाह होने में भाग्य की सबसे बड़ी भूमिका होती है। दो राशियों के बीच सही संबंध से विवाह होता है और अगर आपकी राशि से मित्र राशि का विवाह हो जाए तो वैवाहिक जीवन सुखी हो जाता है, और अगर शत्रु राशि से विवाह हो जाए तो लाइफ टाइम संघर्ष बना रहता है, तालमेल की समस्या बनी रहती है। अगर सही राशि मित्र राशि से विवाह करते हैं आप तो जीवन बेहतर होता है और आसान होता है। जीवन में संघर्ष कम होता है, खुशियाँ ज़्यादा होती है, क्योंकि मित्र राशि से हमारी सोच मिलती है और यही सोच जीवन की कठिनाइयों में हमें हिम्मत देती है। कुंभ राशि वालों, आपका वैवाहिक जीवन मिला-जुला होता है, कभी बहुत अच्छा कभी बहुत खराब, लेकिन टूटता नहीं है, चलता रहता है। यानी कुंभ वालों, आपके वैवाहिक जीवन में तलाक के मामले बहुत कम होते हैं या अलगाव के मामले।
अपने लिए थोड़ा सा सेटिस्फाइड करें तो बेहतर होगा। और वैसे आपकी मित्र राशियां हैं मकर राशि, वृषभ राशि, वृश्चिक राशि और तुला राशि। अगर इन राशियों से आपका विवाह होता है तो उत्तम है, सर्वोत्तम है। अगर आपका विवाह नहीं हुआ है तो कोशिश करें अपनी मित्र राशि से ही विवाह करने का। बाकी कुछ मिले या ना मिले, पर मित्र राशि अगर है तो बहुत अच्छा रहेगा। आपका शत्रु राशि है सिंह राशि, धनु राशि और मेष राशि। शत्रु राशि से विवाह करने से बचिए। सिंह राशि तो एक बार विवाह के मामले में चल भी जाए, पर धनु और मेष राशि एकदम नहीं चलेगा। वैवाहिक जीवन में अगर समस्या है, शत्रु राशि से विवाह हो गया है, तब क्या करेंगे? रोज सुबह सवेरे भगवान सूर्य को जल दे, एक चुटकी हल्दी डालकर जल में। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन की समस्या दूर होगी और जीवन में स्थिरता आनी शुरू हो जाएगी। अगर आप कुंभ राशि की महिला हैं तो खास आपके लिए आपकी सास थोड़ी राजनीतिक सोच वाली होती हैं, बहुत तेज होती हैं और हमेशा बहू को राजनीति में फंसाने की चाहत रखती हैं। ऐसा हंड्रेड परसेंट मामलों में नहीं होता। अगर आपकी मित्र राशि की सास हैं तो थोड़ा कम होगा, पर होता है। तो आप इनसे बचने के लिए शुक्रवार के दिन खट्टी चीज़ों का प्रयोग ना करें और मंगलवार के दिन अगर आप चाहते हैं आपके सास से आपके रिश्ते बेहतर हों तो मीठी चीज़ बनाकर सास को खिलाएं। दोस्तों, ये थी कुंभ राशि वालों के जीवन के अनछुए पहलू और उनका उपाय। अगर जीवन में परेशानियां हैं तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। हर हर महादेव।